क्या विनेश फोगाट अपने रेटार्मेंट वापस ले रही है जी हाँ गाइज आप लोगों को पते होगा कुछ ताइम पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि विनेश फोगाट जब पैरिस ओलम्पिक से डिस्कॉलिफाइ कर दी गई थी उसके बाद उन्होंने अपने पॉसिबल कमबैक के बारे में बात की इसमें वो बहुत सारी चीजों के बारे में बात की बट मैं आपको शॉट में बता देता हूं कि बेसिकली उन्होंने क्या बोला बसली उन्होंने बताया कि उनके बच्पन के सपने उनके पिताजी के इच्छ हैं और उनकी मां के स्ट् थिक लगेगा मैं बस यह कहना चाहती हूँ कि हमने कभी हार नहीं मानी हमारी कोशिश है कभी रुकी नहीं और हमने कभी सरेंडर भी नहीं किया मेरे टीम, मेरे फिलो इंडियन्स, मेरे फैमिली सभी को ऐसा लगता है कि जो गोल हम अचीव करने की कोशिश कर रहे थे वो अधूरा है कुछ हमेशा missing रहेगा और चीजे कभी वैसी नहीं होंगी शाद अलग सरकम्स्रांसेस में I could see myself playing till 2032 क्योंकि जो fight है मेरे अंदर और जो wrestling है मेरे अंदर ये हमेशा रहेगी मैं नहीं कह सकती की future में मेरे लिए क्या है और अगले सफर में क्या होगा लेकि मुझे पूरा विश्वास है कि मैं हमेशा अपने beliefs और सही चीज के लिए लड़ती रहोंगी बाकी लेट सी आगे क्या होता है और हमारे PM मोधी भी विश्वागाट से रिलेटेड ये स्टेट्मेंट दिये थे उन्होंने कहा विश्वागाट पहली इंडियन विमेन ने जो फाइनल्स तक पहुंची इन रिस्लिंग इन अलम्पिक्स विज इस मैटर अव ग्रेट प्र